Welcome to Ahuja's recipes. आज हम आपके लिए लाए हैं Chinese samosa की रेसिपी। ये समोसे खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार हुए हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
सबसे पहले मैंने यहाँ 100 ग्राम कैबेज को इस तरह से लंबा और थोड़े से मोटे साइज़ के काट लिए हैं। फिर मीडियम साइज़ की एक गाजर और एक मीडियम साइज़ का शिमला मिर्च, उसे भी हम लंबा काट लेंगे। फिर 100 ग्राम जितने नूडल्स को मैंने एक घंटे पहले ही बॉईल करके रख लिया था। अब हम स्टफिंग बनाने के लिए सॉस बनाकर तैयार कर लेंगे। तो उसके लिए मैंने बाउल में एक बड़ा चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर लिया है। आप इसकी जगह शेजवान सॉस भी ले सकते हैं। दो बड़े चम्मच रेड चिली सॉस,
एक चम्मच डार्क सोया सॉस। अगर आप शेजवान सॉस डाल रहे हैं तो दो बड़े चम्मच डालें। एक बड़ा चम्मच ग्रीन चिली सॉस, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। एक बड़ा चम्मच टोमेटो सॉस।
अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। फिर हम सॉस में दो तीन बड़े चम्मच जितना पानी डालेंगे, उसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो स्टफिंग बनाने के लिए सॉस बनकर तैयार है। अब हम स्टफिंग बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ दो बड़े चम्मच जितना तेल गरम करने के लिए रख दिया है। फिर हम इसमें एक चम्मच क्रश किया हुआ अदरक हरी मिर्च डालेंगे। आप क्रश किया हुआ लहसुन भी डाल सकते हैं, उसे भी आप इसी स्टेज पर डालकर कुछ सेकंड के लिए पका लें। फिर हम इसमें सभी सब्जियां डालेंगे, कैबेज, शिमला मिर्च और गाजर। आप इसमें लंबा कटा हुआ प्याज भी डाल सकते हैं, उसे भी आप इसी स्टेज पर डाल दें। अब सभी सब्जियों को हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पर एक मिनट के लिए पकाना है। चाइनीज़ व्यंजन में सब्जियां थोड़ी क्रंची अच्छी लगती हैं। अब सब्जियों को हमने एक मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर पका लिया है। अब हमने जो सॉस तैयार करके रखा था उसे हम इसमें डाल देंगे। इस समय हम गैस का फ्लेम स्लो टू मीडियम रखेंगे। फिर आधा चम्मच विनेगर डाल देंगे। इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। अब सॉस को भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और लगभग 30 से 40 सेकंड के लिए स्लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे, जब तक इसमें से आजू-बाजू थोड़ा सा तेल ना छूटने लगे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। सॉस अब अच्छी तरह से पक गए हैं। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच मैगी नूडल्स मसाला डालेंगे, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। नमक हमें पहले थोड़ा ही डालना है क्योंकि सॉस में भी नमक होता है। अब इसे भी अच्छी तरह से मिलाएंगे और कुछ सेकंड के लिए पका लेंगे।
अब इसमें हम बॉईल किए हुए नूडल्स डाल देंगे। इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
इस समय हम गैस का फ्लेम स्लो टू मीडियम कर देंगे और मिक्स करने के साथ-साथ नूडल्स को अंदर थोड़ा सा फोड़ भी लेंगे,
जिससे स्टफिंग समोसे में भरते समय हमें आसानी रहे। जब भी आप चाइनीज़ समोसे के लिए स्टफिंग बनाएं तो वो थोड़ा सा स्पाइसी ही रखें, क्योंकि स्टफिंग को पट्टी में भरने के बाद समोसे खाने में थोड़े से कम स्पाइसी लगते हैं, तो आप उसी अनुसार स्टफिंग बनाएं। नूडल्स को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब गैस का फ्लेम हमें बंद कर देना है। फिर हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। आप इसमें बारीक कटा हुआ हरा लहसुन और प्याज भी डाल सकते हैं। इसे भी अच्छे से मिलाएंगे। तो हमारा समोसे का स्टफिंग बनकर तैयार है। अब स्टफिंग को हम बिल्कुल ठंडा होने देंगे। स्टफिंग अब बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब हम समोसा बनाना शुरू करेंगे। पहले हम समोसा चिपकाने के लिए लेप यानी कि मैदे की एक गाढ़ी पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। उसके लिए मैंने दो चम्मच मैदा लिया है। अब मैदे में हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका गाढ़ा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। समोसा चिपकाने के लिए लेई अब बनकर तैयार है। अब मैंने यहाँ 20 से 25 जितनी समोसे की तैयार पट्टी ले ली है।
आप चाहे तो ये समोसा पट्टी अपने घर पर भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसकी लिंक भी मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। अब पट्टी को हम एक हाथ में इस तरह से पकड़ लेंगे। फिर पट्टी के नीचे की तरफ हम एक चम्मच जितना स्टफिंग रख देंगे। स्टफिंग हमें बहुत ज़्यादा भी नहीं भरना है, नहीं तो समोसा फूट सकता है। फिर इसे इस तरह से मोड़ लेंगे। फिर वापस दूसरी तरफ मोड़ें। अब जो स्टफिंग हमने भरा है उसे हल्के हाथों से थोड़ा सा अंदर दबा लें और इसे वापस से मोड़ लें। अब बाकी की जो पट्टी है उस पर हम लई लगा देंगे और इसे अच्छी तरह से चिपका लेंगे। तो देखिए कितना बढ़िया समोसा बनकर तैयार हुआ है। अब मैं आपको समोसा बनाने की दूसरी मेथड भी बताती हूँ। तो पट्टी को इस तरह से हाथ में पकड़कर उसे एक तरफ मोड़ें, फिर थोड़ी सी लई लगाकर दूसरी तरफ मोड़ लें। इस तरह से हमें एक कॉर्न बनाकर तैयार कर लेना है। अब उसके अंदर हम स्टफिंग भर देंगे।
उसे थोड़ा हल्के हाथों से अंदर दबा लें, फिर वापस इसे मोड़ लेंगे। अब बाकी की जो पट्टी है उस पर हम मैदे की लई लगाकर इसे अच्छी तरह से चिपका लेंगे।
तो आपको जिस मेथड से समोसा बनाना इजी लगे आप समोसा बना सकते हैं। और भी अलग-अलग वैरायटी के समोसे बनाने की रेसिपी की लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, तो आप उसमें भी समोसा भरने की मेथड देख सकते हैं। तो हमने इतने स्टफिंग में से 20 से 25 जितने समोसे बनाकर तैयार कर लिए हैं। समोसे भरकर तैयार हो जाए उसके बाद हम इसे ढककर आधे से पौने घंटे के लिए रख देंगे, जिससे लेई अच्छी तरह से सूख जाए। अगर आप समोसे बनाकर उसके बाद तुरंत इसे फ्राई करेंगे तो समोसे तेल में खुल जाएंगे, तो इसीलिए आप इसे थोड़ी देर रखने के बाद ही फ्राई करें। थोड़ी देर हो गई है, अब हम समोसा फ्राई करेंगे। तो मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया है। समोसा तलने के लिए तेल गरम हो गया है। अब हम 6 से 7 जितने समोसे इसमें डाल देंगे। समोसे फ्राई करने के लिए हमें तेल इतना ही गरम करना है कि आप पट्टी डालें और वो धीरे-धीरे करके ऊपर आए, इस तरह का। समोसा डालने के बाद हमें गैस का फ्लेम स्लो टू मीडियम रखना है। समोसे को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। कुछ सेकंड के बाद हम इसे पलट लेंगे और इसी तरह थोड़ी-थोड़ी देर में उलटते पलटते हुए हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है।
अगर आप समोसे स्लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो समोसे काफ़ी टाइम तक क्रिस्पी रहते हैं, लेकिन इसे आप फास्ट फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो समोसे खाने में अच्छे नहीं लगेंगे और ये क्रिस्पी भी नहीं होंगे। समोसे अब गोल्डन ब्राउन कलर के हो चुके हैं, इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट में समोसे निकालते समय हमने इसमें टिश्यू पेपर रख लिया है, जिससे जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो ये सोक कर ले। इसी तरह हम बाकी के भी समोसे फ्राई कर लेंगे। गर्मा-गर्म चाइनीज़ समोसे को आप ग्रीन चटनी या सॉस किसी के साथ भी खा सकते हैं। ये समोसे ऐसे भी खाने में बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो लीजिए, क्रिस्पी और टेस्टी Chinese samosa बनकर तैयार है। देखिए, एक समोसा मैं आपको तोड़कर भी दिखाती हूँ कि ये कितना क्रिस्पी बना है और अंदर से भी कितना बढ़िया दिखाई दे रहा है। इसे देखकर आपके भी मुंह में पानी आ रहा होगा, तो आप भी झटपट से इसे अपने घर पर बनाइए और सबको खिलाइए। ये सबको बहुत ही पसंद आएगा। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा ये मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल सेलेक्ट करें, जिससे मेरे नए-नए रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।